एक और डाउट सेटल करते हैं। इसमें एक स्फेरिकल सोप बबल है, Surface Tension आपको टी दिया है और उसके अंदर एन मोल्स हैं मोनो एटॉमिक आइडियल गैस के, ठीक। तो कुछ इस तरह की सिचुएशन है, ड्रॉ करते हैं। मान लीजिए एक सोप बबल है और उसके अंदर एन मोल्स हैं mono atomic ideal mono atomic gas के। Surface Tension कितना दिया है, टी, Surface Tension टी दिया है, तो टेम्परेचर को फिर हम टी नहीं लेंगे, टेम्परेचर को हम लेंगे फिर थीटा, ठीक है। Surface Tension और टेम्परेचर मिक्स ना हो जाए इसलिए टेम्परेचर हम लेंगे थीटा और Surface Tension कितना दिया आपको T, T. The gas is heated slowly so that the surface area of the bubble increases by three N R upon two T per unit increment in temperature. अगर हम इसको हीटअप करेंगे तो ये बबल जो है वो एक्सपेंड कर, करेगा और उसका एरिया जो बढ़ रहा है पर यूनिट टेम्परेचर एरिया किस रेट से बढ़ रहा है, तो आपको कुछ इन्फॉर्मेशन दी हुई है, यानी आपको दिया है D A by D theta, rate of increase of area with respect to temperature, per unit increment in temperature जो एरिया में इंक्रीमेंट हो रहा है तो वो आपको दिया है three N number of moles होंगे, आर गैस कांस्टेंट है अपॉन टू टी, टी जो है वो टेम्परेचर नहीं है, टी जो है वो यहाँ पे क्या है, Surface Tension है, वो आपको दिया हुआ है। क्लियर है, ठीक। और इस प्रोसेस में ये जो, जो भी प्रोसेस है, जिस प्रोसेस से ये एक्सपेंशन हो रहा है, हीटिंग हो रही है, उसकी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी क्या होगी ये आपसे पूछी जा रही है, ठीक। तो कंसेप्ट ये होगा कि हम फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics लगाने जा रहे हैं, delta Q is equal to या डी, डी क्यू कह देते हैं, D Q is equal to जो भी आप हीट सप्लाई करोगे कुछ हिस्सा जाएगा इंटरनल एनर्जी बढ़ाने में, बाकी जाएगा वर्क डन करने में, क्योंकि एक्सपेंड तो हो ही रहा है, एक्सपेंड हो रहा है तो वर्क डन तो हो ही रहा होगा, तो बाकी हिस्सा जाएगा वर्क डन करने में, ठीक है। जनरल क्या होता है, तो ये होता है N C D T, D T नहीं लिखेंगे, डी थीटा लिखेंगे, ठीक है। ये क्यू है, ये थीटा मिक्स मत कर देना, ये क्यू है, ये थीटा है, तो एन सी डी थीटा। और हर तरह की प्रोसेस में डी यू कितना होता है, तो होता है N C V, C V mono atomic gas है, आइडियल मोनो एटॉमिक गैस है, तो ये थ्री आर बाई टू होगा इंटू डी थीटा। और किसी भी जनरल प्रोसेस का वर्क डन होता है पी डी वी, ठीक। अब हम, हमें टास्क ये है कि हमें ये पी डी वी सेटल करना है, और कैसे सेटल कर रहे हैं अब आप वो समझिए ढंग से। देखिए प्रेशर अंदर कितना होगा, तो बाहर अगर मैं कहूँ वैक्यूम है, बाहर कोई एटमॉस्फेयर नहीं है, ऐसा कुछ मेंशन भी नहीं किया, तो अंदर जो प्रेशर होता है बबल में वो होता है four T by R. R मैंने कहा इसकी रेडियस है, ठीक है, आर क्या है इसकी रेडियस, ठीक है। डीवी कितना होगा, तो जो वॉल्यूम होगा, वॉल्यूम जो होता है वो होता है आपका four by three pi R cube. इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं तो डीवी मिल जाएगा, तो डीवी आपका हो जाएगा four by three pi R cube. R cube का डिफ्रेंशिएशन होगा आपका three R square into D R, तो ये थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, तो यहाँ से डीवी आपका आ गया four pi R square D R, ठीक। इन दोनों की वैल्यू हम यहाँ डालने वाले हैं, तो क्या इक्वेशन बनने वाली है, N C D theta is equal to N times three R by two D theta plus P D V. P कितना है तो पी है आपका फोर टी बाई आर, और जो डी वी आया वो आपका आया four pi R square D R. तो एक आर से एक आर ये कैंसिल आउट हो जाएगा। लेकिन अभी भी हम यहाँ से molar, molar heat capacity find नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसको हमें चाहिए डी थीटा के टर्म्स में। तो वो कहाँ से इन्फॉर्मेशन मिलेगी, तो वो आपको दी हुई है कि जो एरिया है वो टेम्परेचर के साथ किस हिसाब से बढ़ रहा है वो आपको दिया हुआ है। और एरिया को हम पाई आर स्क्वायर लिखेंगे तो रेडियस के टेम्परेचर के साथ किस हिसाब से बढ़ेगा वो आपको मिल जाएगा, और फिर यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देंगे। तो जरा इसको सेटल करते हैं फिर थोड़ा सा। एरिया को आप क्या लिखोगे आप, pi R square, sorry four pi R square. Sphere का एरिया क्या होता है, four pi R square, D A upon D theta. तो एरिया की वैल्यू हमने डाली फोर पाई आर स्क्वायर, और वो कितनी है, वो है three N R upon two T. Differentiate करते हैं इसको तो ये फोर पाई कॉन्स्टेंट है, आर स्क्वायर का हो जाएगा two R into D R by D theta is equal to three N R upon two T. तो हम यहाँ से क्या करते हैं कि, अ, four pi R D R पूरी वैल्यू ना डाल दें, four pi R D R पूरी वैल्यू अगर हम डालेंगे तो यहाँ से four pi R D R की जो पूरी वैल्यू आ रही है वो आपकी आ रही है थ्री एन आर अपॉन ये वाला टू जो है ये नीचे आ जाएगा, तो upon four T into D theta. Calculation है, कैलकुलेशन आप खुद भी कर सकते हो। तो वो हम सारी वैल्यू यहाँ डाल दे रहे हैं, ये वैल्यू हम पूरी की पूरी यहाँ डाल दे रहे हैं। तो देखते हैं क्या आंसर आने वाला है। N C D theta is equal to N times three R by two D theta plus four T तो यहाँ है और हम पूरी वैल्यू डाल रहे हैं four pi R D R की, तो यहाँ से जो four pi R D R आ रहा है वो आपका आ रहा है three N R upon four T into D theta. ठीक, अब ये इक्वेशन हमारी परफेक्ट हो गई। अब हमें बहुत सारी चीज़ें कैंसिल आउट हो जाएंगी, एन एन और एन कैंसिल आउट हो गया, डी थीटा डी थीटा और डी थीटा कैंसिल आउट हो गया, जो आपको चाहिए वो मिल गया। मोलर हीट कैपेसिटी चाहिए थी वो आपको मिल गई। तो ये है आपका three R by two plus यहाँ क्या आने वाला है, तो ये आपका फोर टी से फोर टी कैंसिल आउट हो गया, ये बचा सिर्फ थ्री आर. ठीक है, कैलकुलेशन वगैरह आप देख लेना एक बार, कहीं कैलकुलेशन में कहीं कोई एरर तो नहीं है, क्योंकि इसके ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल नहीं है। तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स, सिक्स प्लस थ्री, तो ये आपका आ गया nine R by two. So your answer is nine R by two. Clear?